झपट झपट राधा।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ मयंक शर्मा और आप देख रहे हैं खबर मध्यप्रदेश। दोस्तों, आपने होलिका दहन के बारे में कई मान्यताएं देखी और सुनी होंगी, लेकिन आज हम आपको एक ऐसी मान्यता के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके बारे में आपने शायद ही कभी सुना होगा। दोस्तों, पूर्णिमा तिथि पर होलिका दहन 28 मार्च को होगा और रंगों का त्यौहार धुलेंडी 29 मार्च को मनाया जाएगा। हालांकि प्रशासन द्वारा कोरोना के बढ़ते मरीज देखते हुए इस पर प्रतिबंध लगा दिया गया था, लेकिन उसके बाद कई राजनीतिक संगठनों और आम जनता के विरोध के बाद प्रशासन द्वारा गाइडलाइन में बदलाव किया गया और अब कुल 20 लोगों को होलिका दहन के लिए एकत्रित होने की छूट दी गई है। चूंकि होलिका दहन 28 मार्च को सर्वार्थ सिद्धि योग, अमृत सिद्धि और अमृत योग में होगा। ज्योतिषी मान्यता के अनुसार होलिका दहन के दौरान हवा की दिशा से तय होगा कि आने वाले साल का समय व्यापार, शिक्षा, कृषि एवं रोजगार आदि के लिए कैसा होगा। ज्योतिषियों की माने तो जिस दिशा में होलिका जलने का धुआं उठता है उससे ये अनुमान लगाया जाता है कि आने वाला साल कैसा होगा। ज्योतिषीय मान्यता के अनुसार होलिका दहन की लौ से तय होता है कि अगर उसकी लौ या धुआं आसमान की तरफ जाता है तो उसका अर्थ ये निकाला जाता है कि आने वाला साल सत्ता और प्रशासनिक क्षेत्रों के लिए बहुत अच्छा होता है। आने वाली होली तक का समय भी काफी अच्छा माना जाता है और यह भी माना जाता है कि कोई बड़ी जनहानि या प्राकृतिक आपदा की संभावना भी कम होती है। दोस्तों, पौराणिक कथाओं के अनुसार होलिका दहन बुराई पर अच्छाई का प्रतीक है। भक्त प्रहलाद को उसकी बुआ होलिका ने जलाने का प्रयास किया था, लेकिन उस आग में वो खुद जल गई। प्रहलाद उस आग से बच गए थे, यानी सत्य की जीत हुई थी। वहीं होलिका की राख को मस्तक पर लगाने का भी विधान है। ऐसा माना जाता है कि उस म-, राख को मस्तक पर लगाने से सारे शारीरिक कष्ट दूर हो जाते हैं। जी हाँ, ऐसी मान्यता है हिंदू धर्म में कि राख को अगर मस्तक पर लगाया जाए तो उससे आपके सारे शारीरिक कष्ट दूर हो जाएंगे। तो दोस्तों, आज की स्पेशल स्टोरी में सिर्फ इतना ही। और भी इस तरह के किस्से जानने के लिए जुड़े रहिए khabar madhya pradesh के साथ।
लपट झपट राधा।